दोस्तों, ये हैं दो बहुत ही कमाल के बजट स्मार्टफोन्स। आईटेल ने लॉन्च किया है P55 Plus और पोको ने लॉन्च किया है दोस्तों Poco M6 5G। दोनों स्मार्टफोन्स आपको साढ़े नौ हज़ार के मिल जाते हैं। तो रेट जो है दोनों का काफ़ी ज़्यादा कम है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा दोनों में आपके लिए बढ़िया कौन सा रहेगा। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिए और एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस भी आप तक पहुंचती रहे, नोटिफिकेशन वगैरह। तो बॉक्स तो आपको कुछ इस तरीके से रेड कलर में आईटेल का और येलो कलर में पोको का मिल जाता है। चलिए देखते हैं दोस्तों, अगर आप साढ़े नौ हज़ार में जो है Poco M six five G खरीदते हैं तो इसके साथ क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले अनबॉक्स करते ही फ़ोन मिल जाता है। इसके बाद ये सिम इजेक्टर टूल, कुछ यूज़र मैनुअल, कवर तो नहीं है इसके साथ, टाइप सी केबल दी गई है और केबल की जो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया, लेंथ भी सही है। बाकी कवर अगर होता ना बॉक्स में तो और ज़्यादा बढ़िया हो जाता। लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में एक चार्जर, जो कि आपको जो है एक दस वॉट का ही चार्जर मिलता है, सिंपल टेन वॉट का। तो फास्ट तो नहीं दिया गया इसके साथ, सिंपल दस वॉट का ही है। तो ये सारे बॉक्स के कंटेंट्स आपको साढ़े नौ हज़ार में मिलते हैं दोस्तों पोको के साथ। चलिए देखते हैं अगर आप इतने ही पैसे आईटेल पे खर्च करते हैं तो P55 Plus के साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं इसको, इसके अंदर भी आपको सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है और इसके बाद जो है दोस्तों आपको अंदर की तरफ एक कवर दिया गया है। तो ये फ़र्क है, इसके साथ कवर है। टाइप सी केबल दी गई है दोस्तों, जिसकी लेंथ और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये पैंतालीस वॉट का चार्जर। तो फ़र्क यहाँ पर है, चार्जर इसके साथ आपको बहुत ही फास्ट दिया गया है उसके कंपैरिजन में। उसके साथ मिलता है दस वॉट का, इसके साथ पैंतालीस वॉट का। तो बॉक्स के जो कंटेंट्स है दोस्तों आपको आईटेल के साथ ही बढ़िया मिलते हैं, क्योंकि चार्जर का काफ़ी बड़ा फ़र्क है। ये सवा घंटे के अंदर फुल चार्ज कर देगा फ़ोन को, तो ये चीज़ आपको ज़्यादा बढ़िया इसमें मिलती है। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन में कौन सा अच्छा है। तो ब्लू कलर में Poco M six five G है और ग्रीन कलर में आईटेल का P fifty five plus. Poco M six five G चमकता बहुत है, इसमें लाइट की रिफ्लेक्शन बहुत बढ़िया देखने को मिलती है। प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है, स्क्रैचेस वगैरह जल्दी आ सकते हैं, लेकिन चमकने में एक नंबर है दोस्तों। आप देख सकते हैं क्या ही चमक रहा है। और इसके अंदर आपको ब्लू के साथ ब्लैक शेड दिया गया है, कैमरे का डिज़ाइन इस तरीके से मिल जाता है। और दोस्तों दूसरी तरफ आईटेल के P55 Plus के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन नहीं मिलता, उसका डिज़ाइन भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसमें मिलता है मतलब लेदर फिनिश में टाइप का डिज़ाइन इस तरीके का, तो प्लास्टिक के टाइप का नहीं है दोस्तों, थोड़ा सा इस तरीके का आपको पैटर्न मिल जाता है जो चमकता तो कम है, लेकिन इस पर स्क्रैचेस वगैरह एकदम नहीं आएंगे और इसकी क्वालिटी थोड़ी ज़्यादा प्रीमियम सी लगती है। तो इस तरीके से आपको इसमें क्वालिटी अच्छी मिल जाती है, लेकिन ये चमकता नहीं है। और दोस्तों दूसरी तरफ पोको का फ़ोन चमकता बढ़िया है, लेकिन इस पर स्क्रैचेस जल्दी आ सकते हैं। तो दोनों में एक एक खूबी है डिज़ाइन को लेकर, एक देखने में ज़्यादा बढ़िया है, चमकने में बढ़िया है। दूसरा दोस्तों आपको जो आईटेल का P55 Plus आपको ये जो है मतलब क्वालिटी में बढ़िया मिल जाता है। तो अगर आपको क्वालिटी बढ़िया चाहिए तो आप इसको ले सकते हैं। जैसे आपको ज़्यादा लंबा चलाना है, स्क्रैचेस वगैरह ना आए तो आईटेल अच्छा रहेगा। बाकी दोस्तों अगर आपको शाइनी फ़ोन चाहिए, लुक वाइज बढ़िया हो, तो पोको ज़्यादा फ्रेशिंग डिज़ाइन के साथ आता है। इसके अलावा दोस्तों दोनों के अंदर आपको जो डिस्प्ले दी गई है वो मैं आपको दिखाता हूँ, कलर्स वगैरह किसमें ज़्यादा अच्छे हैं और ब्राइटनेस जो है किसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है। वैसे दोनों के अंदर आपको साढ़े छः इंच की I P S H D plus display मिलती है, तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसे टाइप की मिलती है। डिस्प्ले की जो क्वालिटी ऑन पेपर तो आपको सेम टाइप की दी गई है, लेकिन रियल लाइफ में जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस है वो किसमें अच्छी है तो वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है यूज़र इंटरफेस इस तरीके से दिया गया है।
आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। चलाने में जो है दोनों स्मार्टफोन्स काफ़ी बढ़िया और एक जैसे टाइप के लगते हैं, लेकिन पोको का यूज़ इंटरफेस फिर भी थोड़ा सा मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है आईटेल के कंपैरिजन में। बाकी आपकी पसंद के ऊपर मैटर करता है कि आपको आईटेल फ़ोन ज़्यादा ज़्यादा जो है मतलब अच्छे चलाने में लगते हैं या फिर पोको के, ये तो पसंद के ऊपर मैटर करता है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के डिस्प्ले में आपको रिफ्रेश रेट कितना मिलता है तो वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए चलते हैं सेटिंग्स के अंदर। तो इन दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको डिस्प्ले में दोस्तों नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया, स्मूथनेस जो है दोनों के अंदर काफ़ी अच्छी और एक जैसे टाइप की देखने को मिलती है। तो इस चीज़ में ज़्यादा बड़ा फ़र्क नहीं है दोस्तों, दोनों स्मार्टफोन्स एक जैसे टाइप के हैं। यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस है दोनों का काफ़ी स्मूथ आपको मिल जाता है, काफ़ी बढ़िया। तो इस चीज़ में तो मतलब इस चीज़ में तो दोनों ही बढ़िया हैं। इसके अलावा दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी में कितना फ़र्क है तो वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो डिज़ाइन मिलता है डिस्प्ले का, पोको में नॉच वाला डिज़ाइन है और आईटेल में पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन है। तो डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है वो आईटेल का ज़्यादा अच्छा है। इसके अलावा दोस्तों कलर्स आप देखिए ज़रा इन दोनों फ़ोन्स के। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो डिस्प्ले के कलर्स मिलते हैं दोनों में ही बढ़िया मिल जाते हैं, लेकिन थोड़ी सी ब्राइटनेस जो है आईटेल की डिस्प्ले की और ज़्यादा बेटर लग रही है। तो डिस्प्ले की ब्राइटनेस को लेकर आईटेल की डिस्प्ले और ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों पोको के कंपैरिजन में, और डिज़ाइन भी इसमें ज़्यादा अच्छा है। बाकी कलर्स वगैरह जो है पोको के डिस्प्ले के अंदर भी आपको अच्छे मिल जाते हैं। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आपको थोड़ा सा साइज़ में जो है पोको ज़्यादा बढ़िया मिलता है और जो है दोस्तों डिज़ाइन में और इसी के साथ ब्राइटनेस में आईटेल। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों में सिम की ट्रे, लेकिन यहाँ पे बहुत ही बड़ा फ़र्क है। आईटेल फोर जी फ़ोन है और Poco M6 जो है एक फाइव जी फ़ोन है। तो इस चीज़ का बहुत ही बड़ा फ़र्क है दोनों में, एक फोर जी है दूसरा फाइव जी। नीचे की तरफ आपको charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स हैं, फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों में साइड में है। ऊपर से देखेंगे तो यहाँ पे आईटेल में प्लेन डिज़ाइन है और पोको के अंदर जो है हेडफोन जैक ऊपर की तरफ दिया गया है। पोको के अंदर आपको मिलती है चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज, चार एक सौ अट्ठाईस आपको मिलता ही है। लेकिन आईटेल मिलता है दोस्तों आठ जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज के साथ, ये आपको मिलता है आठ दो सौ छप्पन। तो ये चीज़ दोस्तों आपको आईटेल में ज़्यादा बढ़िया मिलती है। रैम और स्टोरेज में कोई कंपैरिजन नहीं है, आईटेल ज़्यादा बढ़िया दोस्तों। सेम रेट में आपको रैम भी जो है इसमें ज़्यादा दी गई है, स्टोरेज भी डबल है, रैम भी डबल है, तो सभी चीज़ें डबल है इसमें रैम और स्टोरेज को लेकर। बाकी दोस्तों दोनों के अंदर आपको एंड्रॉयड का जो है थर्टीन वर्जन ही दिया गया है, तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसे मिल जाती है। फोर्टीन वर्जन तो दोनों में से किसी में भी नहीं दिया गया। लेटेस्ट अपडेट जो है फोर्टीन होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। चलिए दोनों को रीस्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ इन दोनों फ़ोन्स में प्रोसेसर को लेकर कौन सा ज़्यादा अच्छा है, परफॉर्मेंस आपको किस में ज़्यादा अच्छी मिलती है। तो आईटेल के अंदर आपको दिया गया है दोस्तों यूनिसॉक का tiger T six zero six processor और Poco M6 के अंदर आपको दिया गया है दोस्तों मीडियाटेक का Dimensity sixty one hundred plus processor. अब दोस्तों अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, गेम वगैरह आपको ज़्यादा खेलने हैं, तो इन दोनों फ़ोन्स में आपको जो प्रोसेसर मिलता है Poco M6 के अंदर ज़्यादा अच्छा मिलता है। प्रोसेसर को लेकर यही ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों। बाकी नॉर्मल यूज़ के अंदर ना आईटेल भी बहुत बढ़िया सा काम करता है, जैसे डे टू डे यूज़ में आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, व्हाट्सएप वगैरह यूज़ करना है आपको, तो दोस्तों ऐसे ऐसे यूज़ में जो आपको दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी बढ़िया मिलते हैं। आईटेल भी अच्छा ही मिल जाता है, दिक्कत इसमें भी आपको नहीं होगी।
और रीस्टार्ट टेस्ट में आप देख सकते हैं दोस्तों मतलब पोको के साथ ही ओपन हो गया, बिल्कुल ऑन हो गया, तो बिल्कुल भी मतलब ऐसा कोई बहुत ज़्यादा टाइम गैप नहीं रहा। तो नॉर्मल यूज़ के अंदर आपको जो आईटेल में भी परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाएगी, लेकिन अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र है, गेम वगैरह आप खेलेंगे तो Poco M6 के अंदर ही आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी मिलेगी दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के कंपेरिजन में। तो दोस्तों एप्लीकेशन ओपन करके मैंने आपको दिखाई, तो ये चीज़ भी आईटेल में बढ़िया से काम कर रही है क्योंकि नॉर्मल यूज़ में ये ज़्यादा फास्ट वर्क करता है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो कैमरा दिया गया है फिफ्टी एम पी का तो मिलता है दोनों में। अब दोस्तों जो आपको परफॉर्मेंस मिलती है ना वो आईटेल के अंदर भी बढ़िया मिलती है, पोको में भी अच्छी है, लेकिन डिस्प्ले की ब्राइटनेस ज़्यादा बढ़िया होने की वजह से आईटेल के अंदर जो एक्सपीरियंस है और ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल रहा है। अब ये यहाँ पे जो है बिल्कुल उल्टी चीज़ हो गई, क्योंकि जो कैमरा है वैसे दोस्तों पोको का भी अच्छा ही है, इसके अंदर आपको डिटेल्स और पोर्ट्रेट मोड पोर्ट्रेट मोड के अंदर ये काफ़ी बढ़िया से काम करता है। लेकिन जो दोस्तों आपको जो डिस्प्ले की ब्राइटनेस मिलती है, क्वालिटी मिलती है आईटेल में बढ़िया मिलती है, तो इसके फोटोज़ और ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं देखने में। तो ऐसा सा एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलता है। डिस्प्ले मतलब कैमरा आपको जो है वैसे दोनों में ही बढ़िया दिया गया है, दोनों इस चीज़ को लेकर अच्छे हैं, लेकिन आईटेल में एक्सपीरियंस थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा मिलता है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो पाँच हज़ार एम एच की दोस्तों बैटरी मिलती है दोनों में, तो एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाएगा। लेकिन आईटेल में चार्जर ज़्यादा फास्ट है, तो ये चीज़ इसमें ज़्यादा अच्छी है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ दोनों में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको दोनों में से ख़रीदना कौन सा चाहिए। तो कुछ चीज़ों में itel P55 Plus अच्छा है, कुछ चीज़ों में Poco M6। आप बताइएगा दोस्तों आपको जो है ज़रूरत के हिसाब से कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा। देखिए दोस्तों मैं आपसे बताता हूँ कि जैसे अगर आपको जो है डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया चाहिए और जो है डिज़ाइन की क्वालिटी बढ़िया चाहिए, इसी के साथ दोस्तों कैमरा और रैम और स्टोरेज, इसी के साथ चार्जर, ये चार पांच चीज़ें ऐसी हैं जो आईटेल में ज़्यादा अच्छी है। डिज़ाइन की क्वालिटी बढ़िया है, दूसरा इसका कैमरा ज़्यादा अच्छा लग रहा है परफॉर्मेंस में, इसी के साथ दोस्तों तीसरा इसमें आपको डिस्प्ले की क्वालिटी, चौथा इसके साथ चार्जर और पाँचवा इसमें रैम और स्टोरेज। ये चार चीज़, ये चार पांच चीज़ें जो हैं दोस्तों इसमें आपको बहुत ही कमाल की मिलती हैं। अगर आपको अपनी ज़रूरत की चीज़ें यही लगती हैं, नॉर्मल यूज़ में आपका काम चल जाएगा तो आप इसको ख़रीदिएगा। लेकिन दोस्तों एक चीज़ जो पोको में आपको मिल जाती है, मतलब जो सबकी टक्कर झेल लेती है, वो है दोस्तों ये फ़ोन फाइव जी है, फोर जी नहीं है। पोको जो है फाइव जी फ़ोन है, आईटेल फोर जी है। तो ये की खूबी जो है दोस्तों पोको मतलब आईटेल के आगे जो है ये इसकी बहुत ही भारी है। ये फाइव जी फ़ोन आपको मिलता है और दूसरा इसके अंदर आपको जो दोस्तों प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा दिया गया है। तो अगर आपको फाइव जी फ़ोन लेना है, प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया चाहिए, हैवी यूज़र अगर आप हैं तो Poco M six five G आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। अब आप बताइएगा आप मतलब आपको जो है इन सारे Features के साथ जो है आईटेल का P55 Plus ज़्यादा पसंद आया या फिर फाइव जी होने की वजह से Poco M6 और परफॉर्मेंस की वजह से Poco M6 पसंद आया, कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइएगा। वैसे दोस्तों मुझे इन दोनों फ़ोन्स में थोड़ा सा जो है Poco M6 इसलिए इसलिए ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि प्रोसेसर अच्छा है, इस वजह से ये पसंद आया। आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।